नववर्ष की शुरुआत के साथ नई उम्मीदें, नई आशाएं होती हैं और मन में ये कामना होती है कि आने वाला नया साल पिछले साल से बेहतर जाए, हमारे जीवन की मुश्किलें दूर हो जाएं और नए साल के साथ जीवन में सब कुछ नया हो जाए। आज हम आपको बताएंगे आने वाले नए साल 2024 के बारे में और ये बताने की कोशिश करेंगे कि आपकी जन्म की तारीख के हिसाब से ये नया साल आपके लिए कैसा रहने वाला है, इस साल में किस तरह के फायदे आपको होने वाले हैं, किस तरह की सावधानियां आपको रखनी हैं, क्या है नए साल का नंबर गेम, ये जानने का प्रयास करेंगे। बात करते हैं नंबर 6 की। जिन लोगों का जन्म महीने की 6 तारीख, 15 तारीख या 24 तारीख को है, उनका नंबर है 6 और 6 का अंक है शुक्र का अंक। 6 अंक वालों के लिए ये साल मिले जुले परिणाम दिखा रहा है। बहुत सारी चीजों में बदलाव भी दिखता हुआ दिख रहा है। इस साल आपको स्वास्थ्य में समस्याएं रह सकती हैं, इसलिए इस वर्ष 6 अंक वालों को अपने स्वास्थ्य का ध्यान देना है। हड्डियों की समस्याएं, चोट चपेट की, दुर्घटना की समस्याएं और मानसिक समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं। करियर में भी साल की शुरुआत में थोड़ी समस्याएं रह सकती हैं। वर्ष के आरंभ में करियर में दिक्कतें हो सकती हैं। इस साल ऐसा लग रहा है कि करियर में आपको जल्दबाजी में परिवर्तन करना पड़ेगा और कोई नई शुरुआत करनी पड़ेगी। ये बात जरूर है कि जो नई शुरुआत आप करेंगे वो नई शुरुआत आपके लिए अच्छी होगी। धन की स्थिति आपके लिए संतोषजनक रहेगी। पैसा रुपया पर्याप्त मात्रा में आपके पास बना रहेगा, लेकिन इस साल में शेयर बाजार और सट्टे आदि से बचिएगा। स्पेक्युलेटिव सेक्टर में आपको नुकसान हो सकता है। जहां अचानक उतार चढ़ाव हो, ऐसे क्षेत्रों से बचिएगा।
अगर आप अविवाहित हैं तो अविवाहितों का विवाह इस साल में जरूर हो सकता है और जो लोग विवाहित हैं उन्हें अपने वैवाहिक जीवन में रिश्तों का ध्यान रखना चाहिए। तो मोटे तौर से आप देखिए कि अंक 6 वाले स्वास्थ्य को लेकर के और करियर को लेकर के शुरुआत में परेशान होंगे, लेकिन बाद में चीजें बेहतर हो जाएंगी। करियर में कुछ नया करेंगे तो उनको लाभ होगा। धन का मामला उनके लिए ठीक दिखाई दे रहा है और विवाह भी इस साल हो सकता है। लेकिन अगर आपका 6 का अंक है तो अपने वैवाहिक जीवन में इस साल में आपको रिश्तों का ध्यान बनाए रखना चाहिए। क्या उपाय करेंगे? इस पूरे साल में अगर आप शनि मंत्र का जप करें, ओम शं शनैश्चराय नमः, इस मंत्र का अगर पूरे साल में आप जप करें तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा। तो आपका आने वाला वर्ष 2024 शुभ हो, मंगलमय हो, ईश्वर की कृपा हम सबके ऊपर बनी रहे, इसी कामना के साथ मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।